जून 22, 2022 में isro ने एक नॉर्मल इमेजेस शेयर किए अपने लॉन्च के, जिसमें एक साइड में सिंगापुर के सैटेलाइट थी और एक साइड स्टेज फोर था pslv का। वो इसमें अनाउंस कर रहे थे कि 30 तारीख को pslv का C53 mission है। पर अगर आप ये राइट वाले इमेज को ढंग से देखो और जूम करो तो आपको दिखेगा वहां पे भारत का flag है और उसके नीचे एक बॉक्स है जिसके ऊपर कुछ तो लिखा है, और उसके ऊपर आप देखोगे तो उसके ऊपर एक कैमरा जैसी कोई चीज है, या तो उसके साइड में भी दो कैमरास, या तो एक कैमरा एक लाइट, या ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन। अब यहाँ तीन क्वेश्चन आते हैं, ये लिखा क्या है और ये क्या है। flag यहाँ तो दिख रहा है पर रियल लाइफ में मिसिंग क्यों है, और isro ये क्या करने वाला है और कैसे करने वाला है, मतलब लाइव स्ट्रीम करेगा तो कैसे। तो लोकल मीडिया ईनाडु डॉट नेट के हिसाब से ये जो लिखा है वो नेशनल प्लेज है, और ये जो पूरा सिस्टम है वो मोस्टली जो आज़ादी का amrit mahotsav है 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस 15 अगस्त को, उस दिन ये कुछ तो लाइव स्ट्रीम या कुछ तो होगा। वो प्राइम मिनिस्टर अपने एड्रेस में करेंगे या isro अपने चैनल पे करेगा, not sure. Second point आता है कि ये flag यहाँ तो दिखा है पर इमेजेस में क्यों नहीं दिख रहा। अगर आप ये वीडियो देखो तो isro इसमें असेंबल कर रहा है स्टेज फोर को, अपने पूरे रॉकेट को, और वो फेयरिंग डालते डालते हमें दिख जाते हैं बॉक्स। अभी वो बॉक्स तो दिख रहा है पर बॉक्स के ऊपर flag नहीं दिख रहा है। ये ऊपर जो हमने कैमरा या लाइट स्पेकुलेट किया है नीचे वाला, वो सब दिख रहा है यहाँ पे। अभी अगर आप ये जो isro ने शेयर किया इमेज उसे बहुत जूम करो तो आपको दिखेगा flag के नीचे एक पर्पल लाइन सी है। तो I guess ये एक डिप्लॉयबल flag है, मतलब ये flag बॉक्स के अंदर होगा और फिर isro जब चाहे तब वो flag को बाहर निकाल सकते हैं बॉक्स से, वैसे कुछ हो मे बी। और थर्ड क्वेश्चन जो है, जो सबसे कूल क्वेश्चन है कि ये कैसे अचीव करेगा, क्योंकि pslv सैटेलाइट को डिप्लॉय करने के बाद बेसिकली मर जाता है। समझाता हूँ क्या बोल रहा हूँ। देखो, आप में से काफी लोग पूछते हो मुझसे कि रॉकेट लॉन्च होने के बाद क्या होता है, रॉकेट कहाँ जाता है। pslv के चार स्टेज है। pslv का पहले तीन स्टेजेस समंदर में गिर जाते हैं। pslv का फोर्थ स्टेज जो है वो ऑर्बिट तक जाता है, सैटेलाइट को डिप्लॉय करेगा, फिर वो खुद को डीप्रेशराइज करेगा ताकि एक बॉम्ब जैसे ना हो ऑर्बिट में, और फिर इवेंचुअली उसके बैटरीज मर जाएंगी, चार्ज खत्म होगा और फिर वो स्पेस जंक बन जाएगा, क्योंकि ना उसमें कंट्रोल है, ना उसको हम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, ना उसे कम्युनिकेट कर सकते, कुछ भी नहीं। ये होता है टिपिकल केस में। और कुछ महीनों या कुछ सालों बाद जैसे एटमॉस्फेयर उसे ड्रैग करता है, नीचे खींचता है, नीचे खींचता है, वो फिर री एंटर करेगा बहुत गर्मी से और होपफुली उसके टुकड़े टुकड़े होंगे और वो समंदर में गिर जाएगा। कभी कभी क्या होता है, ये टुकड़े टुकड़े जमीन के ऊपर होते हैं, और जैसे चाइना के सैटेलाइट के टुकड़े या रॉकेट के जो टुकड़े थे हमारे जमीन पे गिरे थे महाराष्ट्र के आसपास, वैसे भी हो सकता है वर्स्ट केस में। और C S P S L V C fifty three का केस थोड़ा अलग था, इसका स्टेज थोड़ा स्पेशल था। इसका इसे isro कहता है पोयम, या कुछ लोग पोअम जो भी है, मैं इसे एज अ पोयम प्रोनाउंस करूंगा, पी ओ ई एम। इसका फुल फॉर्म है P S L V orbital platform experiment module. इसका नाम पहले P S four O P हुआ करता था, मतलब P S L V stage four orbital platform, जो मेरे ओपिनियन में ज़्यादा कूल नाम है, बट ठीक है, जो भी आपकी पसंद हो आप बोल देना। पोयम एक छोटा अपग्रेड है पी एस फोर ओ पी के ऊपर, कैसे वो आगे समझाता हूँ। तो पहले तो ये पी एस फोर ओ पी और पोयम के ऊपर इन्होंने सोलर पैनल्स डाले, बैटरीज वगैरह वो सब डाले, कम्युनिकेशंस का इक्विपमेंट वगैरह डाला, मैग्नेटोमीटर और सब सेंसर्स, ऑल्टीट्यूड मेजर करने के लिए, गाइडेंस के लिए वगैरह सब काफी सारा एक्स्ट्रा हार्डवेयर डाला। और पोयम के केस में उन्होंने स्टेबिलाईजेशन डाला पूरे स्टेज के लिए। अभी इसके दो मेन चीजों में हम फायदे देखते हैं, एक है कमर्शियल और एक है साइंस एस्पेक्ट। कमर्शियल पे आते हैं, देखो जब भी कोई स्पेस स्टार्टअप स्पेस के लिए कुछ बना रहा है, जैसे डिप्लॉयर हो गया या कोई इंजन हो गया या कोई कैमरा हो गया या कोई एंटेना हुआ, उन्हें उसे स्पेस में टेस्ट करना होगा। क्यों? ताकि वो स्पेस रेट हो और उसे एक हेरिटेज मिले कि ये स्पेस में जा चुका है। देखो अगर आपको कैमरा खरीदना है अपने सैटेलाइट के लिए, आप किससे खरीदोगे? ऐसे मैन्युफैक्चरर से जो ऑलरेडी स्पेस में चीजें भेज चुके हैं और ऑलरेडी चल रही है, या ऐसे मैन्युफैक्चरर से जो अब तक भेजा नहीं है, बस उसके क्लेम्स थियरी में, पेपर में, पावर पॉइंट में। आप ऑब्वियसली चूज करोगे जिसका हेरिटेज है स्पेस में, जो ऑलरेडी जा चुका है। अभी देखो कोई छोटे स्टार्टअप को ये सब करना है तो उन्हें सपोज कैमरा ले लेते, कैमरा उन्हें उन्होंने कैमरा बनाया नया, उन्हें कैमरा टेस्ट करना है स्पेस में, तो उन्हें उसके कैमरा के लिए उसके अराउंड एक सैटेलाइट बिल्ड करना होगा, उन्हें उन्हें कम्युनिकेशंस मैनेज करने होंगे, कंट्रोल मैनेज करने होंगे, उसके लिए मॉनिटरिंग वगैरह मैनेज करना होगा। ये बहुत खर्चे हो जाते हैं एक छोटे स्टार्टअप के लिए, बस एक कैमरा टेस्ट करने के लिए, छोटे इक्विपमेंट टेस्ट करने के लिए। पर इंस्टेड आप isro या एन एस I L जिस केस में उनके पास आ सकते हो, आप बोल सकते हो कि आपको अपना इक्विपमेंट टेस्ट करना है पी एस फोर ओ पी के ऊपर, अपना कैमरा स्पेस रेट करके या जो क्वालिफाई करके उसे अटैच कर दो पी एस फोर ओ पी के ऊपर, और थोड़े सब सिस्टम लगेंगे। पर isro आपका कम्युनिकेशंस का ध्यान रखेगा, isro आपकी पावर का ध्यान रखेगा। बेसिकली सैटेलाइट का पार्ट isro आपके लिए कर रहा है और आप बस अपना कैमरा जो है उसके साथ जो छोटे मोटी चीजें उसको अटैच कर सकते हो। तो ये टेक्निकली एटलीस्ट ज्यादा बहुत ज्यादा सस्ता पड़ना चाहिए और आप इजीली स्पेस रेट कर पाओगे। हमने ऑलरेडी इस P S L V C fifty three पे ही दो कूल एग्जांपल्स देखे, जैसे ध्रुवा स्पेस ले लो जो एक इंडियन स्टार्टअप है, वो सैटेलाइट डिप्लॉयर्स बनाते हैं और दूसरी चीजें भी जैसे कम्युनिकेशंस वगैरह। उन्होंने इसका एक टाइट डाउन टेस्ट किया उनके डिप्लॉयर का, मतलब रस्सी बांध के डिप्लॉय किया, उसे आगे नहीं जाने दिया, टेस्ट करने के लिए उस डिप्लॉयर काम कर रहा है कि नहीं स्पेस में, और ये सक्सेसफुल था। और वो नेक्स्ट PSLV Rocket के ऊपर इस डिप्लॉयर के साथ अपने सैटेलाइट्स उड़ाने वाले हैं किसी और के। उसके ऊपर एक और स्टार्टअप का भी था, दिगांतरा, जो भी एक इंडियन स्टार्टअप है, वो उनका जो रोबी पेलोड है वो टेस्ट किए, जो स्पेस रेडिएशन मॉनिटर उनका। तो आप देख सकते हो ये ऑलरेडी यूज हो रहा है और उसके फ्यूचर के भी कितने यूजेस है। जैसे मैंने कुछ टाइम पहले बेलाट्रिक्स और मानस्तु के इलेक्ट्रिक केमिकल थ्रस्टर्स कवर किए थे, अब उन्हें अगर टेस्ट करने तो मैं भी इसके ऊपर अटैच कर दे डायरेक्टली और टेस्ट कर दे, सिंपल होगा उनके लिए। साइंस पे भी काफी सारा एडवांटेज हो सकता है हमें, मैं ऑलरेडी काफी सारे साइंस पेलोड्स उड़ चुके हैं इसके ऊपर। फ्यूचर में कुछ प्लान है, जैसे isro सैक अपना क्वांटम एक्सपेरिमेंट प्लान कर रहा है, फिर isro अपना पोटेंशियली रोबोटिक आर्म में भी इसके ऊपर फ्लाई करे। Indian Institute of Astrophysics I ये लोग NUTS प्लान कर रहे हैं। NUTS मतलब नियर अल्ट्रावायलेट ट्रांजिएंट सर्वेयर, जो एक यूवी टेलीस्कोप है। आई थिंक वो इसका श्योर नहीं है पर। और आपको याद होगा मैंने मून ब्रिक्स वाला एक वीडियो बनाया था, मून ब्रिक्स मास ब्रिक्स, वो लोग भी एक बैक्टीरिया एक्सपेरिमेंट, उनका सोच है पी एस फोर ओ पी के ऊपर ही जाएगा कि नहीं श्योर नहीं, बट मोस्ट लाइकली वही लग रहा है जाएगा। एम आई टी यूनिवर्सिटी वो लोग एक बायोलॉजी एक्सपेरिमेंट प्लान कर रहे हैं। प्रॉब्लम एक ये है कि अभी डिमांड और सप्लाई की इशू है, क्योंकि पी एस फोर ओ पी हमेशा उड़ता नहीं है। तो काफी सारे ऐसे साइंस एक्सपेरिमेंट्स जो ऑलरेडी रेडी है, पर isro के पास उतना सप्लाई नहीं है, क्योंकि देखो पोयम को कॉन्फ़िगर करने के लिए उन्हें एक्स्ट्रा इक्विपमेंट डालना पड़ता है स्टेज 4 के ऊपर। इसका मतलब है कि जो वो सैटेलाइट लेके जा सकते हैं उसका मैक्सिमम पोटेंशियल कम हो जाएगा, उसका वेट कम लेके जा सकते हैं, राइट। तो उन्हें ऐसे मिशंस में पोयम एनेबल कर सकते हैं वो जहां एक्स्ट्रा पेलोड बचा उनके पास सेक्रीफाइस करने। तो हाँ, ये सब भी है। एनीवेज आई होप आपको कुछ नया सीखने मिला। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Manoharan, Kartikeya Dewal, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Vikram Verma, Amit Nambiar, Abhishek Srivastava, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, hydrating, Krupal Patel, Atreya Dande, Amandeep Singh, Rajat Deshpande और जयदीप कंडारी।